Drishti IAS के Audio Article प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का audio article the Indian Express में प्रकाशित लेख in mystery attack on Russian double agent tactics of cold war and a new aggression और द हिंदू में प्रकाशित संपादकीय attack on former Russian spy a perfect attack के सम्मिलित सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट भी शामिल हैं। यह Audio Article सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के अंतर्राष्ट्रीय खंड से जुड़ा हुआ है। तो आइए लेख की शुरुआत करें। नए शीत युद्ध की आहट। मार्च 2018 के पहले हफ़्ते में ब्रिटेन में रह रहे रूस के एक पूर्व जासूस सर्गेई स्क्रिपल व उनकी पुत्री यूलिया को जहर देने का मामला सामने आया था। यह घटना ब्रिटेन के सेलिसबरी शहर में तब घटी जब सर्गेई अपनी बेटी के साथ सुबह टहलने के लिए निकले थे। इस घटना के तुरंत बाद ब्रिटिश प्रधानमंत्री थेरेसा मे ने आरोप लगाया कि इस घटना में रूस का हाथ है, लेकिन रूस की सरकार ने ब्रिटेन के इस आरोप का खंडन किया है। इस घटना के चलते पहले तो ब्रिटेन ने रूस के कई राजनयिकों को अपने देश से निष्कासित कर दिया और ब्रिटेन के बाद अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया समेत 23 देशों ने रूस के लगभग 130 राजनयिकों को अपने अपने देश से बाहर कर दिया है। रूस ने भी जवाबी कार्रवाई करते हुए अमेरिका के 60 राजनयिकों को निष्कासित किया और ब्रिटेन से एक महीने में 50 राजनयिकों को वापस बुलाने का आदेश दिया है। ट्रंप प्रशासन ने संकेत दिया कि निकट भविष्य में वह कुछ और रूसी अधिकारियों पर कार्रवाई कर सकता है। संयुक्त राष्ट्र में अमेरिकी राजदूत निक्की हेली ने बताया कि निष्कासित रूसी जासूसों को अमेरिका से बाहर भेजने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। न्यूयॉर्क स्थित संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में तैनात राजनयिकों पर अमेरिकी कानून लागू होते हैं। हेली ने कहा कि रूस सीरिया में अत्याचार और यूक्रेन में अवैध गतिविधियों को अंजाम देने के बाद अब अमेरिका के निकट सहयोगी देशों में रासायनिक हमले कर रहा है। इसे बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। आगे उन्होंने यह भी कहा कि न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र परिसर को रूस ने अपनी खतरनाक गतिविधियों के लिए सुरक्षित पनाहगाह बना रखा है। इन घटनाक्रमों के मद्देनजर हमारे लिए इससे जुड़े समस्त पहलुओं पर चर्चा करना जरूरी हो जाता है। आज हम इस आर्टिकल के अंतर्गत कई प्रश्नों का हल निकालने की कोशिश करेंगे, जैसे सर्गेई स्क्रिपल कौन है, उन पर इस्तेमाल किया गया रासायनिक जहर क्या है। इसके बाद जानेंगे कि शीत युद्ध क्या है, पुराने शीत युद्ध तथा आज के शीत युद्ध में क्या अंतर दिखाई दे रहा है। अगर फिर से दुनिया में शीत युद्ध के हालात बनते हैं तो भारत के सामने क्या चुनौतियां उत्पन्न हो सकती हैं, ऐसे में भारतीय विदेश नीति की क्या दिशा होगी। तो चलिए एक एक कर हम उपरोक्त प्रश्नों के जवाब निकालने की ओर बढ़ते हैं।
सबसे पहले सरगेई स्क्रिपल के बारे में जानते हैं। स्क्रिपल मूलतः रूस के ही जासूस थे, मगर बाद में उन पर रूस की ही गोपनीय जानकारियाँ ब्रिटेन की खुफिया संस्था एम आई सिक्स को बेचने का आरोप लगा था। रूस ने इस पर कार्रवाई करते हुए स्क्रिपल को तेरह साल के कारावास की सजा दी थी। सन 2010 में ब्रिटेन और रूस के मध्य हुए एक समझौते के तहत स्क्रिपल अपने परिवार के साथ ब्रिटेन आ गए और सेलिसबरी में रहने लगे। वर्तमान में पूर्व रूसी जासूस और उनकी बेटी ने ब्रिटेन की नागरिकता ले रखी थी। अब बात करते हैं उस जहर की जो अपने आप में खास है। गौरतलब है कि रूस के ऊपर पहले भी बहुत बार इस जहर का प्रयोग करने के आरोप लगते रहे हैं। रूस ने इस जहर का निर्माण द्वितीय विश्व युद्ध के बाद किया था। रूस ने यूरोप में अपनी बढ़त बनाए रखने के लिए सबसे पहले इस रासायनिक जहर का इस्तेमाल किया। हमले में इस्तेमाल होने वाला यह जहर सैन्य ग्रेड नर्व एजेंट के रूप में जाना जाता है और यह रूस द्वारा शीत युद्ध के दौरान 1970 के दशक में विकसित रासायनिक एजेंटों के नोविचोक क्लास के रूप में पहचाना गया है। 2006 में लंदन में एक और पूर्व रूसी जासूस को रूस द्वारा इसी जहर से मारने की संभावना जताई गई थी। इसलिए ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने बिना किसी विलंब के रूस को खरी खोटी सुना दी और रूसी राजनयिकों पर कार्रवाई तक कर डाली। यहाँ आपको हम बताते चलें कि दुनिया भर में तमाम तरह के रासायनिक हथियारों पर नजर रखने का काम ग्लोबल केमिकल वेपन्स वॉचडॉग नाम की एक संस्था करती है। ब्रिटेन द्वारा आरोप लगने के बाद रूस अप्रैल माह के पहले हफ्ते में ब्रिटेन के साथ मिलकर इस संस्था के माध्यम से इस मुद्दे के समाधान हेतु प्रयास करना चाहता था, लेकिन संस्था में बैठक के लिए हुए मतदान में रूस का प्रस्ताव खारिज कर दिया गया। अब हम यह जानने की कोशिश करते हैं कि शीत युद्ध क्या है और इसकी उत्पत्ति कैसे हुई। समकालीन विश्व राजनीति के इतिहास में दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति को एक महत्वपूर्ण पड़ाव माना जाता रहा है। शीत युद्ध की शुरुआत दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद से ही मानी जाती रही है। दूसरा विश्व युद्ध मित्र और धुरी राष्ट्रों के मध्य हुआ था। एक तरफ मित्र राष्ट्रों की अगुवाई अमेरिका, सोवियत संघ, ब्रिटेन और फ्रांस कर रहे थे, वहीं दूसरी तरफ धुरी राष्ट्रों की अगुवाई जर्मनी, इटली और जापान कर रहे थे। भले ही दूसरे विश्व युद्ध का केंद्र यूरोप रहा हो, किंतु इस युद्ध का विस्तार दक्षिण पूर्व एशिया, चीन, बर्मा तथा भारत के कुछ पूर्वोत्तर हिस्सों तक था। 1945 में मित्र राष्ट्रों और धुरी राष्ट्रों के मध्य युद्ध समाप्ति की घोषणा हुई थी। यहाँ यह बताना जरूरी है कि दूसरे विश्व युद्ध के अंतिम दौर में जापान आत्मसमर्पण करने वाला था, लेकिन अमेरिका ने फिर भी जापान के दो शहर हिरोशिमा और नागासाकी में परमाणु बम का इस्तेमाल किया। विचारकों द्वारा परमाणु बम गिराए जाने के पीछे तर्क दिया जाता है कि अमेरिका दिखाना चाहता था कि वही अब एकमात्र दुनिया का शक्तिशाली राष्ट्र है।
और इसके पीछे अमेरिका की मंशा सोवियत संघ को आगाह करना था कि वो अब दुनिया में अन्य जगहों पर सैन्य और राजनीतिक लाभ उठाने की न सोचे। यहीं से आगे चलकर विश्व राजनीति के मंच पर दो शक्तिशाली राष्ट्रों का उदय हुआ, ये थे अमेरिका और सोवियत संघ। इन दोनों के मध्य एक दूसरे से बड़ा बनने की होड़ शुरू हो गई और इस होड़ से शीत युद्ध का जन्म हुआ। सोवियत संघ तथा अमेरिका के मध्य विचारधारा, आर्थिक, अंतरिक्ष विज्ञान, सैन्य, खेल जैसे सभी क्षेत्रों में कड़ी प्रतिस्पर्धा का एक लंबा दौर चला। सोवियत संघ दुनिया में साम्यवादी विचारधारा थोप रहा था तो अमेरिका पूंजीवादी नीतियों को दुनिया में प्रसारित कर रहा था। इस तरह से दोनों के मध्य किसी सैन्य टकराव के बिना हर स्तर का युद्ध चल रहा था। गौरतलब है कि उस समय तक दोनों राष्ट्र परमाणु हथियारों से संपन्न हो गए थे। यदि सीधे सीधे युद्ध होता तो दोनों राष्ट्रों को असीमित क्षति का सामना करना पड़ता, जिसमें ये तय करना मुश्किल होता कि कौन राष्ट्र जीता और कौन हारा। इसलिए गहन प्रतिद्वंद्विता होने के बावजूद दोनों राष्ट्र रक्त रंजित युद्ध होने से बच गए। इसीलिए इस युद्ध को Cold war अर्थात शीत युद्ध की संज्ञा दी गई और शीत युद्ध ने द्विध्रुवीय विश्व की शुरुआत की। यह द्विध्रुवीयता तब तक चलती रही जब तक कि सोवियत संघ का विघटन नहीं हो गया। उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन हो गया तथा शीत युद्ध की स्वतः ही समाप्ति भी हो गई। शीत युद्ध का यह दौर लगभग 1946 से उन्नीस सौ इक्यानवे तक चला। इन वर्षों के बीच सारी दुनिया तीसरे विश्व युद्ध होने के भय के अंतर्गत रही। अब जो हालात बन रहे हैं, वे हालात पहले के शीत युद्ध से भिन्न दिखाई दे रहे हैं। जैसा कि पहले ही रेखांकित किया जा चुका है कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद सोवियत संघ तथा अमेरिका के मध्य टकराहट की बड़ी वजह विचारधारात्मक थी। साथ ही पूंजीवादी राष्ट्रों ने नाटो संगठन का निर्माण किया तो सोवियत संघ ने वार्सा संगठन का निर्माण किया। लेकिन आज वैसे हालात नजर नहीं आते हैं और न ही वैसी टकराहट। आज दुनिया में विचारधारा के स्तर का भेद लगभग खत्म हो गया है। व्यवहार में कौन देश साम्यवादी है और कौन पूंजीवादी, यह निर्धारित करना मुश्किल है। आज के दौर में देशों के मध्य आर्थिक रूप से सशक्त होना और भू राजनीतिक बढ़त बनाना ज्यादा जरूरी हो गया है। जैसा हम पिछले कई सालों से देखते आ रहे हैं कि किस तरह प्रशांत महासागरीय और हिंद महासागरीय क्षेत्र भू राजनीति का अड्डा बन गए हैं। दक्षिण चीन सागर का मुद्दा तो इन सब में सबसे जटिल बनकर उभरा है। आज देश अपने आप को शक्तिशाली बनाने के लिए दूसरे देशों में अधिक से अधिक निवेश करना चाहते हैं तथा उसे कर्जे के पैरों तले दबाना चाहते हैं। इसके अलावा कूटनीतिक स्तर पर सभी देश बढ़त बनाना चाहते हैं। उपरोक्त बातों के अलावा कैम्ब्रिज एनालिटिका डाटा लीक प्रकरण ने भी रूस तथा कुछ अन्य देशों के मध्य तनाव उत्पन्न किया है।
गौरतलब है कि इस कंपनी पर सोशल साइट्स जैसे कि फेसबुक से यूजर्स का डाटा लेकर बेचने के आरोप लगाए गए हैं। इस डाटा के माध्यम से अन्य देशों के चुनावों में मतदाताओं के वोट डालने के व्यवहार को बदलने की कोशिश की गई है। उल्लेखनीय है कि इस मामले में यह भी बात सामने आई थी कि भारत से भी कुछ राजनीतिक दलों ने कैम्ब्रिज एनालिटिका से चुनावों के दौरान डाटा लिया था ताकि हमारे यहाँ भी मतदाताओं के मतदान व्यवहार को प्रभावित किया जा सके। शक्तिशाली राष्ट्रों को अब हथियार बेचने के लिए विकासशील देशों की जरूरत है। इसलिए विकासशील देशों में बढ़त बनाने के लिए रूस, अमेरिका, चीन, ब्रिटेन इत्यादि के बीच होड़ सी लगी हुई है। इन राष्ट्रों के बीच इतने बड़े स्तर पर एक दूसरे के राजनयिकों के इधर से उधर किए जाने की घटना को राजनीतिक विश्लेषक विश्व में एक और नए शीत युद्ध के शुरू होने की दस्तक मान रहे हैं। उल्लेखनीय है कि रूस के इस जहर देने के कांड में शामिल होने की आशंकाओं के चलते ब्रिटेन के साथ साथ कई यूरोपीय देशों ने रूस में होने वाले फीफा वर्ल्ड कप में शामिल होने से इनकार कर दिया है। यदि ऐसा होता है तो रूस के लिए आर्थिक तौर पर यह बुरी खबर है, क्योंकि फीफा वर्ल्ड कप के सफल आयोजन के लिए रूस ने बड़े स्तर पर धन खर्च किया है। ये कुछ ऐसी घटनाएं हुई हैं जिनके चलते ब्रिटेन, अमेरिका एवं कई यूरोपीय देश रूस से नाराज हैं। इन तमाम देशों ने रूस पर कई तरह की पाबंदियां लगाने की धमकी तक दे डाली है। यह सब उसी प्रकार हो रहा है जिस प्रकार दूसरे विश्व युद्ध के बाद रूस के साथ हुआ था। इसलिए आज लगता है कि कहीं दबे पांव शीत युद्ध फिर से विश्व को अपनी गिरफ्त में तो नहीं ले रहा। इस पर विचार करना अत्यंत प्रासंगिक हो जाता है। अगर एक और बड़े मुद्दे की बात करें जिसने आज दुनिया में खेमेबाजी को बढ़ाने का काम किया है, तो वह है उत्तर कोरिया का अड़ियल रवैया। उत्तर कोरिया ने सभी पाबंदियों को ताक पर रखकर लगातार परमाणु परीक्षण किए। अमेरिका ने बार बार उत्तरी कोरिया को चेतावनी दी, लेकिन उत्तर कोरिया ने एक नहीं सुनी। एक तरफ उत्तर कोरिया के लिए पर्दे के पीछे से चीन साथ देता रहा तो दूसरी तरफ रूस ने चुप्पी साध रखी थी। उत्तर कोरिया के परमाणु परीक्षणों पर रूस ने कोई कड़ी आलोचना नहीं की। इसके परिणाम स्वरूप एक तरफ रूस चीन दिखाई दिए तो एक तरफ अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, जापान तथा यूरोपीय देश दिखाई दिए। इसलिए एक तरफ उत्तर कोरिया, चीन और रूस की तिकड़ी नजर आ रही है तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका व यूरोपीय देश नजर आ रहे हैं। आपको बताते चले कि हाल ही में उत्तर कोरिया के शासक ने चीन की यात्रा संपन्न की है। चीन और उत्तर कोरिया अपने संबंधों को धार देने में लगे हैं। जो काम पहले पर्दे के पीछे से था, अब वो खुलेआम हो रहा है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि बढ़ती गुटबाजी फिर से शीत युद्ध के हालात बना सकती है और फिर एक कूटनीतिक और मूक युद्ध का दौर शुरू हो सकता है। फिर से विकासशील देशों को पहले जैसे हालातों का सामना करना पड़ सकता है कि वो किस गुट में जाएं और किस में न जाएं।
क्योंकि आज का विश्व अंतर्निर्भर बन चुका है। सभी राष्ट्रों को किसी न किसी तरीके से सभी राष्ट्रों की जरूरत है। अब सवाल यही उठता है कि यदि ऐसे हालात बनते हैं तो भारत की विदेश नीति क्या रहेगी। गौरतलब है कि भारत ने पहले शीत युद्ध में गुट निरपेक्षता की नीति का अनुसरण किया था और नेम आंदोलन का नेतृत्व किया। भारत ने अपने साथ उन सभी राष्ट्रों को शामिल किया जो साम्यवादी और पूंजीवादी दोनों खेमों से अलग अपनी निरपेक्ष विदेश नीति पर रहना चाहते थे। भारत सरकार ने सार्वजनिक तौर पर अभी कोई बयान नहीं दिया है, लेकिन जानकार मान रहे हैं कि ये हालात भारतीय कूटनीति के रणनीतिकारों के लिए ज्यादा चुनौतीपूर्ण है। विदेश मंत्रालय के सूत्रों के मुताबिक अगर यह विवाद ज्यादा गहराता है तो इसका भारतीय कूटनीति पर दोहरा असर होगा। सबसे पहले तो अभी आर्थिक और रणनीतिक दृष्टिकोण से भारत के लिए इन दोनों खेमों की जरूरत है। रूस पर अगर भारत अपनी सामरिक जरूरतों के लिए सत्तर फीसदी तक निर्भर है तो अमेरिका के साथ जिस तरह से हर क्षेत्र में संबंध तेजी से मजबूत हो रहे हैं, उसे भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। भारत के लिए बड़ी चुनौती तब आएगी जब रूस अमेरिकी दबाव में चीन के साथ अपने गठबंधन को और मजबूत कर ले। रूस और चीन के रिश्तों में आई गर्माहट को लेकर भारत पहले से ही चिंतित है। देश के जाने माने रणनीतिक विचारकों ने भी इस खतरे की तरफ इशारा किया है। उनके मुताबिक ब्रिटेन ने जिस तरह से रूस के खिलाफ आक्रामक रवैया अख्तियार किया है, उससे रूस को लेकर दूसरे पश्चिमी देशों में और आक्रामकता आएगी। पश्चिमी देश अपने इस सख्त रुख से रूस को चीन के पाले में धकेल रहे हैं। यह विवाद ऐसे समय में उत्पन्न हुआ है जब इन दोनों देशों के साथ भारत की कुछ अहम बैठकों का दौर जल्द होने वाला है। जून 2018 में भारतीय प्रधानमंत्री और रूस के राष्ट्रपति की शंघाई सहयोग संगठन की बैठक में मुलाकात होगी और संभवतः भारत रूस रणनीतिक साझेदारी वार्ता भी उसी के आसपास होगी। जाहिर है कि भारत पर दोनों पक्षों का दबाव होगा। उल्लेखनीय है कि भारत कुछ वर्षों में अमेरिका के जितना नजदीक गया, लगभग उतनी ही दूरी रूस से बनती चली गई। इसके कुछ नकारात्मक परिणाम भी सामने आए हैं। कहा जा रहा है कि रूस का हथियार व सैन्य सहायता का विस्तार पाकिस्तान के लिए बढ़ता जा रहा है। गौरतलब है कि 2017 में पाकिस्तान में कश्मीर के मुद्दे को लेकर एक बैठक हुई, जिसमें रूस ने हिस्सा लिया था। इस बैठक को इस्लामाबाद स्पीकर कॉन्फ्रेंस कहा जाता है। इस वार्ता में अफगानिस्तान, चीन, तुर्की, ईरान, रूस ने हिस्सा लिया था। इस वार्ता में कश्मीर के मुद्दे का संयुक्त राष्ट्र संघ के माध्यम से शांतिपूर्ण हल निकालने पर जोर दिया गया।
ऐसा पहली बार देखा गया कि भारत के हितों के खिलाफ रूस इतना खुलकर सामने आया। अब साफ साफ दिखाई देता है कि दक्षिण एशिया में जहां एक तरफ भारत के साथ अमेरिका, जापान, ब्रिटेन तथा आसियान देश आ रहे हैं, वहीं इसके खिलाफ रूस, चीन, पाकिस्तान की तिकड़ी बनती दिखाई दे रही है। यह भारत के लिए चिंता का विषय है। रूस हमारा हमेशा से मित्र रहा है। संतुलित विदेश नीति के माध्यम से भारत को रूस के साथ भी संबंधों को अहमियत देनी होगी, तभी जाकर हमारी विदेश नीति में और अधिक व्यावहारिकता आ सकेगी। आइए अब नोट करते हैं आज का सवाल। सवाल है, यदि विश्व फिर से शीत युद्ध काल की तरह खेमों में विभाजित होता है तो भारतीय विदेश नीति उससे उत्पन्न होने वाली चुनौतियों से किस प्रकार निपट सकती है, व्याख्या कीजिए।